कुल की क्लास में मैंने आपको यह बताया था कि कैसे वैलेंस की काली जाती है और मैंने यह ख्याए था कि लिख घियल्री के है बोलो clear है सबी को क्योंकि hydrogen के पास एक element है और दूसरे hydrogen के पास भी element है तो दोनों आपस में mutually sharing करके एक element की covalent bond बना लेते हैं और दोनों अपने आपको satisfy कर लेते हैं तो चली hydrogen की बात हो गई hydrogen number one पे है और कल आपने देखा कि एक hydrogen दूसरे hydrogen के साथ combine होकर के अपना molecule बनाता है h2 बोली clear बच्चों क्लियर यहां अब हम बात करते हैं helium की valency की helium की valency की क्या हाल है तो देखिए helium के बारे में कल ही मैंने बता दिया था आपको कि helium का atomic number है helium का atomic number है T और इसका mass number है 4 तो helium के अगर देखा जाए तो helium के पास दो proton होंगे और बाहर चक्कर लगाने के लिए दो electron होंगे तो बताइए बच्चों इसकी valency completely filled है की unfilled है बताइए इसकी valency completely filled है मतलब यह ना किसी से कुछ लेगा और ना किसी को कुछ देगा तो बच्चों इसकी valency कितनी होगी बोलो zero zero yes तो इस लिए यह atmosphere में आपको pure form में elemental form में atomic form में ही मिलेगा तो helium atmosphere में आपको किस form में मिलती है atomic form में कल hydrogen किस form में मिल रही थी molecular form में क्योंकि hydrogen के पास single एक electron था बट उसको valence होने के लिए 2 की जरूरत थी तो इसने दूसरे hydrogen के साथ combine हुआ था और बना लिया था H bond H that is called H2 कल मैंने बहुत detail पर बात करी इस पर और यह H2 बना लिया था तो कल helium की कल hydrogen की बात की थी helium आपने बता दिया तीसरे number पर element आईए भचो तीसरे number पर होता है lithium आप देखे lithium का scene क्या है lithium जो है lithium जो है क्या करता है तो lithium के पास देखे तिन electron है तो तीन proton होगे center पे proton बर तो one two three अब lithium की पहली shell बनाई है ये बन गई lithium की पहली cell बच्छों और इस lithium की पहली shell में कितने electrons होते हैं दो electrons और दूसरी shell में कितने electrons होते हैं बच्छों वन электrons बोलो clear की note yes sir very nice so lithium के यहां पहे हमारे पास देख लिये आपने किस तरीके का cell structure है ओके तो यहां पर आपने देखा कि लीथियम जो है वो आपके पास जो मिल रहा है आपको लीथियम जो है आपके पास दो एलेक्ट्रोन यहां मिल रहे हैं एक एलेक्ट्रोन आपको यहां पर बाहर मिल रहा है कि ऑखे तो आप देखिए का है कि दो इलेक्ट्रॉ Krauto voud है इसके पार बाहर है अब इसके क्या त्वाई से मैंने का दूसरे शल्म में मक्सिम्मम परिमिसबल किइतने होते हैं इलेक्रोंस आडि मतलब तो यह जो second वाली colony है, इसमें max कितने electrons आ सकते हैं, 8 electrons, इसमें maximum आप 8 electron occupy कर सकते हो, तो 8 electron के लिए इसके पास 2 चोईस हैं, या तो वो 7 electron ले ले, या अपना 1 electron दे दे, तो बताओ क्या बहतर है, 1 electron देना, या 7 electron लेना, तो 1 electron ये दे देगा, तो होता क्या है, बच्चों देखें, लीथियम के पास initially कितने रहते हैं, 3 proton रहते हैं, और साथ में 3 electron रहते हैं, बट इसकी ये shell भेज़े यूज़ हो रही होती है, तो ये क्या करता है, ये 1 electron दे देता है, तो लीथियम जो होता है, अपना 1 electron दे देता ह और एक electron देने के बाद, जो लीथियम के पास बचेगी structure वो क्या होगी, 3 बचेंगे proton और 2 बचेंगे electron, तो 3 proton मतलब 3 positive particle और 2 proton मतलब 2 negative particle, तो positive, negative, positive, negative एक दूसरे को क्या कर देंगे, cancel, केवल as an extra, एक positive proton excess में रहेगा, तो इस तरीके से अब लीथियम के उपर net charge कैसा है, positive, तो लीथियम जो है, वो क्या बन जाएगा, positive बन जाएगा, तो अब ये लीथियम नहीं कहलाएगा बच्चों, अब ये कहलाएगा, lithium iron, क्या बोलेंगे इसको, lithium iron, हाँ, lithium iron, एक प्लस बताता है, मतलब जो लीथियम है, एक electron डोनेट कर चुका है, देने वाला हमेशा positive होत है, तो अब लीथियम जो है, एक electron positively डोनेट कर चुका है, सिम्रधी class 9 के group में जाएगे और उसमें notes पड़े हुए, class 9 के video notes है, आज वो ही आपको class करनी है, ठीक न, earphone वहाँ से उठा ले न, plug कर के करो class, तो आपका ये जो है, ये कहलाएगा आपका, lithium जो है आपका, एक वैल लीथियम की वैलनसी कितने हो जाएगी, प्लस वन, अच्छा अब देखी क्या है, lithium इस electron को पूरे तरीके से donate कर देता है, छोड़ देता है, इसके बारे में भूल जाता है, तो कैसे होगा काम देखो, तो ये लिखेंगे आप lithium, लीथियम में से एक electron को minus कर दो, एक electron को अपन क्योंकि इसके उपर एक वैलनसी पॉजटिव है, तो ये इसकी वैलनसी कितनी होगी, वन, तो बच्छो इसकी वैलनसी कितनी होगी, वन, वैलनसी होगी, वन, बोलो clear हुआ कि नहीं हुआ, अब क्योंकि कल मैंने कल बताया था, कि जो लोग अपने भी electron नहीं छोड़ते थे, टिफिन बॉक्स वाली सेरिंग, वहाँ पर कोवेलेंड बॉन्ड बनता था, बट इसने एक electron टूटली अपना लुटा दिया, अब ये कैसा हो बैठा है, ये देखो, दो electron लुटाने के बाद, दो proton और दो electron होके बैठा है, येस, सॉरी, तीन proton है ना, लिथियम में, लिथिय ये जो है, आपका, ये जो है, आपका, ये कौन सा बॉन्ड बनाएगा, ये बनाएगा, आयोनिक बॉन्ड, कैसा बॉन्ड बनाएगा ये, आयोनिक बॉन्ड, समझ गया ना, ये आयोनिक बॉन्ड बनाएगा, ये सर, ठीक है, तो ये आयोनिक बॉन्ड बनाएगा, उठा लो हो यहां से इसको इयर खुण देंगा तो यह जो है यह आयनिक बोंड़ बनाएगा क्लियर को है आगया समझ में बच्चों हो यह सर तो यह आयनिक बनाएगा अब देखिए आयनिक बनाने का मतलब क्या है आयनिक बोंड को वोच्छो दूसरा नाम बोलते हैं हम लोग Ek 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 अगर आप 9 फ्लोरिन की structure बनेगे तो कैसी structure बनेगी यह देखिए यह फ्लोरीन है, फ्लोरीन के पास 9 प्रोटउन, तो मैं इतने जादा महनत नहीं करूँगा, मैं सीधे लिख देता हूँ bracket में 9 प्रोटउन यह देखो, 9 प्रोटउन, अब 9 प्रोट्उन के लिए 9 electron देखिए दो यहां बैट गए, दो हो गए बाहर कितने बठेंगे बटा, साथ, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, हाँ, तो देखे, इसके साथ है, उटर मोस्ट में, मगर इसे बैलेंस होने के लिए, इसे इनर्ट होने के लिए, बताओ, कितने होने चाहिए इसके पास, आठ होन मतलब इसके लिए क्या अच्छा है, एक किसी से ले लेना, या अपने साथ छोड़ देना, बताओ, क्या बेटर इसके लिए, अब देखो, यहां पर बच्चो, यहां पर यह देखिए, यह लीथियम था, जो बिचारा अपने तीन इलेक्ट्रॉन में से, एक, दो, और यह त और यह था, तो यहां से देखिए, यह इसने इसको एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, तो जैसे यहां से इसने एक इलेक्ट्रॉन इसको दिया, तो यह क्या बन गया, यह बन गया, लीथियम का प्लस, बिगॉज यह लीफ कर चुका है, एक और ये एक electron खा करके क्या बन जाएगा? फ्लोरीन का minus अब देखिए एक बन चुका है plus ion जिसको आप लोग positive ion को क्या बोलते है? के टाइन, positive ion का क्या नाम होता है बच्छों? के टाइन और एक होता है negative ion जिसका नाम होता है N-I-N तो positive ion क्या लाता है के टाइन और negative ion होता है N-I-N तो मतलब क्या हुआ? इसने एक अपना electron दे दिया और इसने एक electron ले लिया समझ में आगे ना? तो electron दे दिया और ले लिया तो lithium बन चुका है positive और fluorine बन चुकी है negative और दोनों combine हो जाएंगे और ये बन जाएगा lithium fluoride क्या बन जाएगा lithium fluoride ठीक है तो बच्चों ये डाइग्राम बनाओ जल्दी से एक मिनट में लेकर आना क्या earphone नहीं चलता है दूसरे उठालो उदर से रखे हुए है तुम घर से ला सकते हो जो लिया दोड़के आया समझ में बच्चों तो ये बन गया बच्चों lithium fluoride तो इस तरीके से ये compound बन गया lithium fluoride तो बच्चों इस तरीके के compound को हम क्या बोलते हैं जो इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड या electronic बॉन्ड बनते हैं जिसमें ये कहलाते हैं बच्चों उन इनको compound को बोलते हैं एक compound और ये जो प्लस और माईनस वाला बॉन्ड बनते ना इन के बीच में ये कहलाता बिटा आयों घ्रीक ये कहलाता आयों इक प्सक्पाउंड में कौनसा ब उन्ड पाए जाता है ionic bond ionic bond ठीक ना ionic bond तो ये ionic bond होता है ठीक ना तो आपने कर गया देखा covalent compound किन में बनता है बराबरी वालों में covalent compound जो होता है बराबरी वालों में जैसे hydrogen था और ये hydrogen था दोनों ने आपस में अपनी अपनी property साजह करके बनाई बट यह जो compound bantahonic bond यह loot mark से बनता है मतलब एक वीचारा बरबाद हो जाएगा और एक वीचारा धनवान हो जाएगा तो जो मतलब इसके बास जिसके पास electron जाएगा वो rich हो जाएगा क्यूकि वो एक इस ने electron ले लिये अगर आपको वैलेंसी पता है तो आप बड़े आराम से सब के आयन मना सकते हैं अगर आपकोkeltronic configuration पता है अब देखिए क्या होता है बच्佩ों की वैलेंसी क्या होती है प्लस वन फ्लॉरीन की वैलेंसी क्या होती है माइनस वन तो बच्चों यह किस्क्रोस शुरूल चलता है यह वाला वन इधर आता है और यह वाला वन इधर आता बस हो गया तो LI अब 11 तो लिखे जाते नहीं है तो सीधा compound क्या बन जाएगा LIF क्या बन जाएगा LIF lithium fluoride बुलो समझ में आया की नहीं आया है अब प्लस माइनस में छोड़ो मतलब देने वाली बात और माइनस मतलब लेने वाली बात तो उसको छोड़ दो यहां पर उसका कोई लेना देना नहीं नहीं तो यह वन इसके सबस्क्रिप्ट में आएगा और यह वन इसके सबस्क्रिप्ट में आएगा बढ़ हम सबस्क्रिप को तो लिखते नहीं है तो हम डिरेक्टली क्या लिखेंगे ल आई एफ अब इसको और अच्छा क्लियर करता हूं बच्चों लोग सोडियम अब मैं वैलेंसी दो पढ़ा चुका हूं फर्स्ट ग्रुप में सोडियम है वैलेंसी बोलो किती होती है बच्चों सोडियम की प्लस वन और क्लोरी लास्ट ग्रुप में है वैलेंसी किती है माइनस वन माइनस वन याद किजिए आप लोग मैंने कल वैलेंसी पढ़ाई ती फिर्स्ट ग्रुप की वन सेकेंड ग्रुप की टू फिर इसके बाद बोरण ग्रुप की ठी फिर कारवन ग्रुप की फोर मैंने का था बिटा 1 प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 यहां तक होती है, 4 में दोनों चलता है, प्लस माइनस, इसके बाद घटना शुरू होती है, एक से लेके 4 तक बढ़ती है, फिर 4 के बाद 3, 2, 1, और 0, याद आया? येस सो, हाँ, तो कल मैंने इस तरीके से वेलेंसी आपको बढ़ाई थी, कि यहां से ये 4 तक बढ़ती है, और पीछे से भी ये नेगेटिम में 4 तक बढ़ती है, है ना, बाद में लास्ट में क्या जाती, 0, 0 वाले में कौन सा गुरू पढ़ता है, हीलियम गुरू, ओके, यह गन, आलू, गाजर, इन, थैला, बेटा, मांगे, कार, स्कूटर, बाप, रोए, बाप, राजी, और ये लीना की रबडी, सस्ती, फ्री, यह लीना की रब से फर्याद, ये कल मैंने आप लोगों को ट्रिक बताई थी, और याद करने का तरीका मैंने आपको बताया था, कि प मैंने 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 म मैगनिशıyम ने दो इलेक्टरोन छोड़े थो इसकी वैलंसी कित दी होगी दो अब देखिए मैगनिशय किозग अब देखो क्या हो रहा दो मैगनिशया में मैगनीशम का अटॉमिक नमबर कितना होता है बारा ट्वल तो मैगनीशम के पास ट्वल प्रोटॉन होते हैं मैगनीशम के पास ट्वल प्रोटॉन होते हैं अब ट्वल प्रोटॉन के बाद 12 प्रोटॉन देखो यह मैगनेशियम के पास 12 प्रोटॉन है और यहाँ पर 1, 2 यहाँ पर 8 भर दो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह 8 हो गए और यहाँ पर 2 एस्ट्रा हो गए ओके, देखो 12 हो गए ना टॉटल देखो 2 अंदर है 8 बाहर है और 2 बाहर है 12 हो गए अच्छा और मैंने क्या बताए था आउटर में कितने फिल होने चाहिए 8 तो ज़्यादा ही क्या बताए 6 लेना एजी है कि 2 देना एजी है 2 देना एजी है 2 दो गिब 2 2 दो गिब 2 is more easy ओके सो यह क्या करेगा यह 2 एलेक्ट्रोन अपने दे देगा यह 2 एलेक्ट्रोन अपने दे दिया मतलब एक मेगनेशियम है वो अपने 2 एलेक्ट्रोन को लुटा करके क्या बनाएगा M-G- PLUS 2 तो 2 ऐलेक्ट्रोन देने के बाद क्या बन जाएगा M-G- PLUS 2 अब यहाँ देखो क्या होगा यह क्लोरीन है क्लोरीन के पास आउटर मोश्ट में एक इलेक्ट्रॉन की कमी होती है तो जैसे ये इलेक्ट्रॉन दोड़कर के आएगा एक क्लोरीन पकड़ लेगी एक इलेक्ट्रॉन और दूसरी क्लोरीन पकड़ लेगी दूसरा इलेक्ट्रॉन क्योंकि chlorine की valency देख लो ध्यान से-1 है लास्ट वाले ग्रूप में है chlorine फिर कल बाहर आई अंटी तो chlorine की valency किती है-1 मतलब इसको कितने की भूँक है एक की तो यह एक electron इससे पकड़ ली और एक electron इससे पकड़ ली समझ गए ना मतलब mg तो हो गए plus 2 और 2 chlorine हो गई यहाँ पे तो mg plus 2 के साथ देखो क्या हुआ 2 chlorine थे 2 Cl और दोनों ने 2 electron खा लिए एक ने एक खाए एक ने एक खाए तो क्या बन गया 2 Cl minus दोनों ने एक एक electron खा लिए 2 Cl minus तो अब देखो दोनों का compound क्या बनेगा कैसे बनेगा देखो मैंने तरीका बताया mg के उपर plus 2 लगाओ और Cl के उपर क्याल हो थी valency minus 1 बोलो yes और no magnesium की valency plus 2 और chlorine की valency minus 1 क्रिस क्रॉस रूल लगाई यह Cl जाएगा इसके साथ 1 जाएगा इसके साथ और 2 जाएगा इसके साथ तो compound क्या बन गया MgCl2 magnesium chloride magnesium chloride बोलो समझ में आया compound कैसे बनता है यस तो इस तरीके से compound बनता है क्योंकि 2 electron कैसा compound है बेटा क्योंकि देखो loot मारी हुई है यहाँ पर सारी electron की कोई जीत गया कोई हार गया तो यह ionic compound है ionic compound बच्चों कैसे होते हैं crystal solid होते हैं नमक ले क्या दो न मार्केट से आप लिए नहीं होगे नमक डिगली वाला नमक खाता है बच्चों कच्चा नमक जो होता है आप तो पिसा नमक लेते हो तो एक crystal solid आता है जो गाय वगरे खाती है तो वह magnesium chloride जिनके वगरे गाय वगरे पाले होगे तो उनके आपका यह नमक होगा तो यह crystal form में होता है crystal form crystal मतलब उसमें specifically setting होती है item adjust हुआ खरते है crystal form में होता है तो आपका magnesium chloride भी एक ionic salt क्या है ionic salt चलो बो बच्चों समझ में आ गया कुछ पूछना है किसी को तो यह इस तरीके से हमारे सारे compound बन सकते हैं चलिए एक compound मैं आपसे पूस्था हूँ aluminium and chlorine बताइए aluminium और chlorine से बनने वाला chloride जो होगा aluminium का वो कैसा बनेगा पताऊ क्या होगा बोले aluminium की balance कितनी केैड़ी aluminium की वैलेश्वाइन की आपके जॡ्री की इस दो इस ऐयगा यहां क्रूस में कि माлюमिनियू की तो क्रिस्क्रोस लगा दो रिषा प्रहां जया गांत सुक्त थ्यागा यहां मात bleibt कॉद्र आए गांया बन गया ALCL3 समझ मैं है तो बन गया compound ALCL3 तो प्लस 3 को खतम करने के लिए माइनस 1 के कितने यूज़ करने पड़ेंगे 3 तब ही तो प्लस 3 और माइनस 3 0 हो पाएगा यह सुर्ण हाँ तो इस तरीके से आपको compound बनाने है समझ मैं आ गया बच्छों कि हमारे पास atom element होते हैं दो तरीके के आयन मनाते हैं अगर electron लेंगे तो positive आयन मनाएंगे और electron लेंगे तो negative आयन मनाएंगे समझ गया ना तो आज हमने simple आयन देखें अब हम कुछ हैन और देखते हैं जो group वाले group of element के आयन मनते हैं तो heading डालिए iron with group of element iron with group of element iron with group of element okay group of element iron iron with group of element तो कुछ iron with group of element देखले थे हम लोग वैसे आपने नाम सुने होगा कभी sulphate iso4 यह देखो sulphate आपने जरूर नाम सुना होगा sulphate वैसे sulphate कहना इसको बिल्कुल गलत है actually बच्चों iso4 कुछ नहीं होता है जो भी होता वो होता है iso4 minus 2 मतलब उपर देखो यह minus 2 चमक रहा है ना minus 2 चमके plus 2 चमके इसका मतलब यह iron है तो इसका सही नाम है बच्चों sulphate iron यह जो iron है इसको हम बोलते हैं sulphate iron यह sulphate iron है और इस iron की valency कितनी होती है minus 2 इसकी जो valency होती है यह minus 2 हुआ करती है sulphate iron की जो valency होती है यह minus 2 होती है ऐसे आपने सुना होगा बच्चों कौन सा आयन सुना होगा अपने sulphate iron सुन लिया चलो ठीक है आपने ammonium अगर सुना हो चलो ammonium नहीं सुना होगा आपने carbonate iron सुना होगा जी हाँ CO3 तो carbonate iron का formula होता है CO3-2 ओके तो यह लिख लो CO3-2 यह होता है carbonate iron carbonate iron बिटा इसकी valency कितनी होती है minus 2 इसकी भी valency होती minus 2 मतलब इसको satisfy करने के लिए कितने लगेंगे plus 2 इसको कितने लगेंगे satisfy करने के लिए plus 2 अब आईए मैं आपके सामने कुछ compound बना के दिखाता हूँ जैसे किसी ने कहा आपको कि मुझे बना करके दिखाओ sodium carbonate किसे ने कहा कि भाईया sodium carbonate बना करके दिखाओ sodium carbonate बना करके दिखाओ तो sodium carbonate कैसे बनेगा देखिए sodium मतलब na carbonate मतलब c होती minus 2 बोलो yes or no yes sir sodium की valency बच्चो होती है plus 1 carbonate की होती है minus 2 तो 1 minus 2 को ठंडा करने के लिए satisfy करने के लिए sodium मेरे को कितने उठाने पड़ेंगे 1 या 2 2 2 तो 1 तरही है 2 बिल्कुल सही exactly तो एक तरीका या तो क्रिस क्रोस से कर लो तो 2 को इधर भेज़ दो और 1 को इधर भेज़ दो तो क्या बन गया compound Na2CO3 तो yes Na2CO3 ये compound बन गया sodium carbonate का चली अगला अगर मैं आपसे बोलूँ magnesium carbonate तो mg और carbonate carbonate की minus 2 होती है और magnesium की भी क्या होती है plus 2 तो plus 2 minus 2 दोने दूसरे को cancel कर देंगे तो इसमें क्रिस क्रोस की कोई जरूरत नहीं है इसका क्या बन जाएगा बच्चों mg CO3 तो लिख लीजे magnesium carbonate का formula mg CO3 अब समझ में आई ही सारे compound कैसे बनते हैं येस सर्थ ओके अगला मैं आपसे बोलू aluminium carbonate बना की दिखाओ मेरे को तो aluminium और carbonate चलो बताओ carbonate की valency minus 2 aluminium की valency बोलो किती फिरी वेरी गोल दस्त्री होती है भोलो क्या बनेगा formula AL2 CO3 whole price very good AL2 CO3 whole price 2 यहां आ गया 3 यहां आ गया note कर लो aluminium carbonate लिखो aluminium carbonate AL2 CO3 whole price समझ में आ गया किसकी बिटा आइन की valency कैसे पता चलेगी carbonate iron की valency जो होती है यह जितने भी ions होते है multiple ions बिटा इनकी valency आप class 11th में निकालना सीखोगे तो यह class 10th में है यह experimentally आती है तो अभी किस लिबस में आपको बिटा उसको रटना ही है उसको याद करना आपको समझ गए yes sir तो अभी आपको इसको याद करना है clear चलो आगे चलिये ठीक है अब देख लेते हैं थोड़ा सा हम लोग क्या-क्या valency होती ion की उन ions की valency को आप लोग लिख लें क्योंकि वो हमारे control में नहीं है तो यह देखिए बच्चों कुछ valency लिख लो sodium ion की valency यह तो कोई भी बच्चा बता लेगा sodium की valency plus one है potassium की valency बच्चों first group में है lina की रबडी के यानि की रबडी plus one silver की valency लिखो बच्चों plus one silver की valency plus one बोलो ठीक है अब मैंने बच्चों आप लोग को 10 table बीच में उच चुड़वाए थे याद करो आप कह रहे थे ना की सर sodium आपने first group पढ़ा दिया lina की रबडी second group आपने पढ़ा दिया सर और बीच में बटा देखो 10 के 10 group मैंने आपको चुड़वा दिये थे वो 10 के 10 group मैंने क्यों बता है क्योंकि बेटा ये जो 10 के 10 element होते है ना इनकी valency fix नहीं होती है इनकी variable valency होती है इसलिए इनको याद नहीं करना आपको इसलिए इनका कोई जादा वो नहीं है क्योंकि आपको याद करना बड़ा मुश्किल है और ये पूछे भी नहीं जाएंगे समझे ना बड़ में याद करना आपको एड़दा एंड सिखा दूँगा कोई बड़ी बात भी नहीं है अगर आप ये पास page नमबर 87 हो तो आप देख लें ट्रिक मैं आपको बताया देता हूँ साइन्स टीचर विनिता क्रिपालनी मन फे को नी क्यों जगडते हो देखो एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो देखो ये ही है क्या page नमबर अपकी बुक ये इस साथ हाँ देखो स्कैंडियम टाइटेनियम वेनेडियम ठीक ना क्रिपालनी क्रोमियम बिटा सी यार क्रोमियम मैगनीज आयरन कोबॉल्ट निकिल कॉपर जिंक तो ये ये आपको याद करना सिखा देंगे बट अभी आपके काम में नहीं है कुछ काम के बस अब ये जानो कि सर मैंने आपको मैंने क्यों नहीं बताई है बिटा ये जितने भरे हुए है इनकी कोई एक वैलेंसी नहीं है ये लोग हैं बहुरूपिया बहुरुपियां मतलब जैसे मतलब जिनको जो दे दो थोड़े से सटिस्पाई हो जाते हैं मतलब एक ने इनकी क्याई वैलेंसी है जैसे कॉपर के पास कॉपर बोलेगा कॉपर की मेरी वैलेंसी है एक बार कॉपर अपनी वैलेंसी आपको दिखाता है 2 मतलब आपके पास बनेगा Cu के साथ 2 लोग जुड़ेंगे 2 electron खाएगा और एक बार copper अपनी valency दिखाएगा 3 तो मतलब 2 valency states हो करता है copper 1 and copper 2 and copper 3 I think ऐसे कुछ होता है copper 1 and copper 2 sorry बच्चो 2 और 3 नहीं copper 1 and copper 2 तो लिखो copper की 2 valency देखो copper फैला है copper first Cu plus and copper second Cu plus 2 तो देखे copper की 2 valency यहाँ पर आ रही है समझ में आया Yes sir तो copper का जो पहला plus मतलब copper की single positive जो आयन मनता है बिटा उस आयन को बोलते है Q plus लिख लो Q plus copper का जो single single positive आयन मनता है that is called Q plus और copper का जो double positive आयन मनता है क्योंकि उसमें valency जादा है जादा को ही नीम बोलते है अधिक तो इसलिए उसका नाम पढ़ गया Q prick copper का Q plus and Q prick दो valency हो गया ऐसे iron का भी बनेगा बच्चो iron के भी दो बनेगे 1 plus 2, 1 plus 3 तो iron का जो plus 2 बनेगा बच्चो लिख लो copy में F e plus 2 ये देखो उपर बन गया ये F e plus 2 इसको बोलते है फेरस और एक जगे बनेगा F e plus 3 F e plus 3 वो बनेगा फेरिक एक बनेगा F e plus 2 और एक बनेगा F e plus 3 तो एक बनेगा फेरस और एक बनेगा फेरिक समझ में आया मतलब एक जगे iron का वेलेंसी प्लस 2 होगी और एक जगे प्लस 3 होगी फेरस फेरिक देख लो example देखो चलो देखो मुझे बताओ F e o F e o हां बताइए कौन सा ऑकसाइड है यह फेरस ऑकसाइड है की फेरिक ऑकसाइड है सोचो पेरस ऑकसाइड बिल्कुल सही यह फेरस ऑकसाइड है क्यों iron की वेलेंसी यहाँ पे प्लस 2 और ऑकसीजन की होगी माइनस 2 तो तभी तो क्रिस क्रॉस रूल तो सेम टू सेम कैंसल हो गए ना तो क्या बन गया F.E.O. मतलब ऑक्स फैरस यहां पे प्लस टू इस्टेट में था आयरन दाट्स वाइट इस कॉल्ड फैरस ऑक्साइड बोलो समझ में आया यह साफ अगर फैरिक की फॉर्म देखना चाहते हो तो फैरिक में आयरन क्या होता है प्लस ट्री और ऑक्सीजन क्या होता है टू माइनस टू तो लिए इधर उधर कर दो क्रिस क्रॉस कर दो तो क्या बनेगा कंपाउंड F.E.O.3 क्या बनेगा फैरिक ऑक्साइड नोट कर लो किसी बच्चे ने पूछा पर सुमेने से सर यह F.E.O.3 क्या होता है तो मैंने बहुता था यह आयरन का ऑक्साइड होता है इस इस कॉल फैरिक ऑक्साइड नोट कर लीजे F.E.O.3 बेटा आयरन की ओपर जो जंग लगता है न वह इनी दो कंपाउंड की वहिए सकता है या तो आयरन का ऑक्साइड फैरस ऑक्साइड होगा यह F.E.O.3 होगा इनी दोनों को हम बोलते हैं रस्ट आपने लोहे की आर्टिकल देखे हूँगे ब्राउन कलर के हो जाते हैं, those are called rust तो यह ferrous oxide है और एक ferric oxide है तो दोनों बनते हैं बच्चों, समझ में आया? यह सर्थ, चलो बहुत बढ़ी है तो बताओ मुझे cuo cuo, copper की कित्ती valency देखी हैं अपने दो एक copper की plus two देखी और एक copper की क्या देखी plus one देखी और plus two देखी एक plus one देखी और एक plus two देखी तो मैं आपके सामने दो compound बना रहा हूँ और मैं आपसे पूछूँँगा बताओंगा कौन सा cup cuprous oxide है, कौन सा cupric oxide है एक मैं बता रहा हूँ cuo और एक मैं बता रहा हूँ आपको cu2o चलो, बोलो, कौन सा है cuprous और कौन सा है cupric cuo and cupric cuprous and cu2o is cupric ओके, देखते हैं आपने cuo को को कह दिया cuprous को कह दिया cupric, चलिए देखते हैं बाई, cuprous वाले में copper की valency plus one होती है बोलो, हाँ आया न और oxygen की होती है minus two अब बिल्कुल सही oxygen की तो हमेशा minus two होती तो two इदर आया, one इदर आया, तो क्या बन गया cu2o cu2o तो ये बनेगा बताओ, cuprous और यहाँ देखिए इसके लिए क्या हो रहा है cu की बन रही है plus two और oxygen की बन रही है minus two तभी तो minus two plus two cancel हो गए तो बताओ, क्या दिखाइए cuprous है की cupric है cupric cuprous is cupric oxide आप लोगों ने सोचा अच्छा, इसमें दो copper है, इसलिए इसको cupric कर दो और एक copper है, इसलिए में cuprous कर दो no, number of copper से नहीं होगा किस से होगा, valency से होगा valency देखिए की cuprous की क्या है cupric की क्या है, तो बच्छों लिखो copper की दो लिख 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 क्यूप्रस, cupric magnesium सबको पता है, plus two, calcium, plus two, zinc, plus two नोड करो बच्छो, zinc की plus two होती है aluminium plus three, aluminium plus three तो ये सारे के सारे single atomic ion थे single atomic ion थे, ठीक न, देख लो सब में एक ही atom यूज हुआ है एक ही element यूज हुआ है ये सारे के सारे positive थे और बच्छो, याद रखिएगा, जिनके positive ion बनते हैं, वो metal होते हैं so these all are metal तो जिनके positive ion होते हैं, वो क्या होते हैं? metal होते हैं, क्योंकि positive ion वो बनाते हैं, जो दान देते हैं जिनके अंदर दया होती है तो ये metal होते हैं, जो दान देते हैं, electrons को तो लिखलो कॉपी में all positive ions are metallic ions जितने भी positive ions होते हैं ये metallic ions होते हैं except hydrogen, hydrogen को छोड़ कि hydrogen जो है metal के सारी properties follow करता है पर इस्टिल matter नहीं है क्योंकि भगवान ने उसको gas बना दिया अगर वो solid होता दो बिचारा वो भी metal होता समझ में आ गया बच्चों? ये सर्म चली अब बच्चों लिखो negative ions negative ion कौन से होते हैं? single element वाले almost सब लोग जानते हो negative, sorry मतलब negative ion में लो non metal वाले हैं ये ज़्यादा तर negative भी आएंगे बट hydrogen को यहां लिखना था फिर मैं लिखा नहीं पाया इसलिए नहीं लिखा आया क्योंकि ये metal का group बदल जाता इसलिए लिख लो बच्चों ये सारे के सारे non metallic हैं लिखो hydrogen, hydrogen के दो plus बनते हैं बटा, एक plus बनता है, एक minus बनता है तो अगर hydrogen का plus ion होता तो बटा उसको हम बोलते हैं hydrogen ion लिख लो hydrogen का plus ion कहलाता hydrogen ion और hydrogen का negative ion कहलाता बच्चों hydride ion क्योंकि hydrogen के पास दो च्वाइस है एक electron लेके घर बसा ले या एक electron के छोड़ के बाबा बन जाए क्योंकि उसके पास बिचारे के पास एक ही होते हैं तो दो च्वाइस हैं ये देखो, एक होता है बिचारे के पास electron तो या तो इसको भी छोड़ दे तो बाबा बन जाए शेल खतम, ना घर ना बार समझ गया न और दूसरा, एक electron ले ले तो एक तो था और दूसरे से किसे से लूट लिया तो दो बन गए, तो भी घर बस गया तो ये क्या होगा जब लेगा, लूटेगा, तब वो बनेगा hydride ion नोट करो, hydride negative ion सारे आइड होते हैं जितने भी negative ion होते हैं सब में आइड लगाये जाता है अगला लिखो, chloride CL minus bromide BR minus iodide I minus oxide O2 minus sulfide S2 minus S2 minus या S minus 2 भी बोल दो कोई दिक्कत नहीं है nitride N3 minus nitride N3 minus बोलो बच्चो clear बोली बच्चो clear हुआ अब लिखी बोली बच्चो clear हुआ carbonate हो गया, अभी आपने देखा न, carbonate में कौन-कौन था, carbon था और oxygen था, तो अब लिखो polyatomic iron, heading डालिए polyatomic iron, इनकी valency देखेंगे, तो polyatomic iron की valency बच्छों आप लोगको याद करनी है, है न, उसको आपको याद करना पड़ेगा बच्छों, polyatomic iron की valency को आपको याद करना प देखो इसमें एक नाइट्रोजन है और चार हाइड्रोजन है अमोनियम एनेच फोर प्लस एक नाइट्रोजन है चार हाइड्रोजन है मतलब टोटल पाँच एटम है बच्चो एक प्लस लगा मतलब इसकी वेलेंसी क्या होगी प्लस वन प्लस वन अमोनियम चलो इसी बात पे मुझे कौन बताएगा अमोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला अमोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला अमोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला बोली सबी लोग अमोनियम बिल्कुल सही अमोनियम का फॉर्मूला क्या होता है NH4 प्लस वन और क्लोरीन किती होती है माइनस वन दोनों ने पड़ गए कमपाउंड बन गया बच्चों मेरे नहीं नहीं देखा है किसी ने देखा है कि नहीं देखा बोलो क्यों आज तक देखा नहीं पूछ रहा हूं आपसे कि आपने देखा कि नहीं देखा आपने जानते ही नहीं हो कि यह क्या होता है तो बताई नहीं सकते हो कि देखा कि नहीं देखा चुप बैठे हुए हो ठीक है न करीना कपूर को जानते हो कि नहीं जानते है हलो जानते हो यह सब कर नाम के बगल में क्या लगाती है कपूर और घर में आपने कभी कपूर से कपूर से अगर बत्ती जल कपूर आसे भगवान की पूजा करी कपूर जलाते हैं ना और वो कपूर आख पकड़ लेता है और बड़ा मस्त जलता है हाँ यह ना तो यह जो कपूर होता है ना जलाने वाला यही होता है अमोनियम क्लोराइड समझ में आया तो आपने सब तो सबने बताओ सबने कपूर जलाया कि नहीं जलाया जैसर तो बहिए यह एनच फोर सील जो होता है इसको बोलते हैं कपूर ठीक है ना चलो नोट कर लो यह कैमफर है कैमफर समझ गया है कैमफर चलो कोई बात नहीं तो भाई यह एनच फोर सील अपना हो गया कैमफर हो गया कोई दिक्कत की बात नहीं आप लोगों नहीं यूज किया है इसको चलो कम बैक आजो तो बच्चों आमोनियम आयन नोट कर लो एनच फोर प्लस याद रखना वैलेंस इवन हाइड्रोकसाइड आयन ओके एक हाइड्रोकसाइड के सॉल्ट का एक्जामपल बताओ एक हाइड्रोकसाइड कमपाउंड का बहुत ही फेमस कमपाउंड है सोडियम हाइड्रोकसाइड ओके एने ओए हाँ सोडियम हाइड्रोकसाइड में एने पुलस वन और ओएच माइनस सोडियम हाइड्रोकसाइड का क्या यूज होता है जो आपके घर में वाशिंग पाउडर आता है उसको बनाने के लिए सोडियम हाइड्रोकसाइड इस्तमाल होता है वाशिंग पाउडर समझ गए ना तो washing powder बनाने के लिए sodium hydroxide इस्तमाल होता है आप अपने हाथ की हतेली में थोड़ा सा washing powder लेना और इसमें दो बून्द पानी डालना आप देखिएगा ठीक है आप देखिएगा कॉस्टिक सोडा इसका जो market में नाम मिलेगा आपको इसका जो scientific name है that is called caustic soda caustic soda जी हाँ तो जितने भी washing powder बनते हैं सब में caustic soda पड़ता है तो caustic soda लाके washing powder बनता है और जब आप इसमें हाथ में लेकर के इसमें थोड़ा सा दो बून्द पानी डालते हैं तो आपको गरम-गरम sensation feel होती होगी कभी feeling हुई निर्मा हाथ में डालके गरम पानी पानी डाला होता हो तो this is because of this caustic soda यह caustic soda की वज़े से होता है समझ गए बच्चों और यह बहुत basic होता है अब basic क्या होता है मैं आपको अगले chapter में पढ़ाऊंगा acid and base में फिलाल आते हैं अब अपने काम पे nitrate iron no3- note करो nitrate nitrate iron no3- सिम्रद्धी जितना कराया है पूरा note करो उसको पूरा topic उसमें notes पढ़े हैं ग्रुप में हाँ सब कुछ nitrate iron मतलब no3- iron that is called nitrate iron hydrogen carbonate बच्चों लिखो hco3 hydrogen carbonate hco3 iron ये iron भी आपके बहुत काम का है ये iron भी आप अपने घर में बहुत इस्तिमाल करते हो बच्चों hydrogen carbonate जिनके घर में केक बनते हैं बेकरी आइटम बनते हैं बर्गर बनता है फिज़ा बनता है वो लोग ये आइटम ये वाला carbonate iron जरूर यूस करते हैं as a form of baking powder जिनके आप baking powder ह ना वो लोग के पास ये वाला iron है that is called hydrogen carbonate इसका दूसरा नाम लिख लो बच्चों बाई कार्बोनेट chemistry की बाई है hydrogen जहां जहां hydrogen आता वाँ बाई आजाती है तो ये देखो hydrogen याने बाई कार्बोनेट तो इसी का नाम hydrogen carbonate है इसी का नाम बाई कार्बोनेट है अगला लिखिये carbonate iron CO3-2 carbonate iron carbonate iron then sulfite SO3-2 and sulfate SO4-2 एक है sulfite है एक है sulfate है और देखना confused मत होना sulfite में oxygen होता है और sulfite में sulfur होता है pure एक है sulfite TE और एक है sulfite ये देखो पहले करा चुगा हूँ sulfite ये sulfite बैठा हुग है ये sulfite है और एक है sulfite SO4-2 अब एक लिखो phosphate PO4-3 that is called phosphate iron तो PO4-3 iron जो है वो phosphate iron है कोई पूछे कि sulfite और sulfite में क्या फरक है क्या बताओगे बता देना कि भईया sulfite में sulfur की power minus 2 होता है minus 2 iron होता है और जो sulfite होता है sulfite में S की power minus 2 जिसमें D आया और sulfite में SO3-2 होता है और SO4-2 कर दोगे तो क्या बन जाएगा sulfite बन जाएगा जी हाँ sulfite बन जाएगा अगला लिख लो phosphate PO4-3 PO4-3 चलो तो मुझे कोई बता दो hydrogen phosphate का formula PO4-3 hydrogen phosphate हाँ PO4-3 है तो माइनस 3 नीचे चला जाएगा यहाँ बन जाएगा S3PO4 लिख लो बच्चों hydrogen phosphate H3PO4 यह hydrogen phosphate का formula है अब बच्चों इतने सारे iron बताने के बाद criss cross rule बताने के बाद covalent compound बताने के बाद ionic compound बताने के बाद अब आपको मेरी तरफ से कोई confusion नहीं रह जाता है formula बनाने के लिए क्योंकि अगर एक बार आपकी valency clear है तो formula बनाने में कोई दिक्कत नहीं है समझ गए ना complex compound को छोड़ दो बस glucose को छोड़ दो क्योंकि glucose जो है वो कैसा compound है covalent compound है और जादा तर हमारे syllabus में आने वाले हैं अभी इस chapter में ionic compound हम covalent भी बना सकते हैं बट हम छोटे मोटे covalent बना सकते हैं for example ammonia ammonia एक covalent compound है बलकि मैं तो यह कहूँगा बच्चो जितने भी gaseous compound है सब के सब covalent है लिख लो copy में all gaseous compound are covalent ठीक है ना क्योंकि ionic bond तो बहुत मजबूत होते हैं ionic bond में plus और minus हो जाते हैं मतलब ionic bond मतलब जब बहुत ज़्यादा प्यार होता है तब ionic bond बनता है plus और minus दोनों आत्मा एक दूसरे से तलिके लिए तड़पने लगती हैं तब बनता ionic bond और covalent bond जो है वो तो male में लाप से हो जाता है एक हाथ लो एक हाथ दो दोनों की partnership करके हो जाता है तो देखो covalent bond उतना strong नहीं होता है मेरे कहने का मतलब यह है इसलिए covalent bond के compound जो होते हैं ज़्यादा तर gaseous form में मिलेंगे liquid form में मिलेंगे मगर ionic compound आपको solid form में मिलेंगे जैसे नमक naCl sodium chloride की बात करो must compound है बच्चो na plus और cl minus दोनों तड़ती हुई आत्मा है एक दूसरे को प्यार करती हैं मिलती है तो बनता naCl यह जुड़ जाते हैं और इतना मानों भीया यह इतने भेंकर जुड़ते हैं कि आप naCl को गरम कर दो कड़ाई में रख करके कितने temperature पे 5000 degree centigrade भाई साब नमक नहीं तूटता है क्योंकि इन्होंने कसमे खा रखी है जीएंगे संग संग मरेंगे संग संग NaCl इतना strong compound है बच्चों सोच उन्हों NaCl किस form में पाए जाता है solid form में इतना strong compound है तो आएनिक compound बहुत strong होते हैं अब देखिए बट बात करता हूँ मैं किसकी NH3 की यह देखो ammonia NH3 कैसे बनता है आजाओ nitrogen को देखो हाल क्या है nitrogen का atomic number क्या है बच्चों period table में देख लो 7 देख लो सब लोग देख लो 7 है atomic number 7 है मतलब अंदर 2 बाहर 3 1 2 3 4, 5, sorry बाहर 5 थे मैंने 3 बोल दिया गलती से 5 और 2, 7 हो गए यह देखिए अब क्या तरीका है या तो अपने बाहर के 5 लुटा दो ना बबबना किसी के 3 जपट लो यह कर सकते हैं किसी के 3 जपट सकते हैं जपटने के लिए सबसे कमजोर प्राणी इसके पास आता है हाइडरोजन तो हाइडरोजन इसके पास घुमता हुआ आता है तो हाइडरोजन को कहता हाइडरोजन से यह जपटने की कोशिस करता है कि एक इसका मैं जपटा मार के ले लूँ मगर हाइडरोजन के एक इसके जपट नहीं पाता इतनी ताकत इसके पास नहीं है कि यह हाइडरोजन के एक इसके पास ले ले यह इतना बड़ा गुंडा नहीं है हाँ अगर कलोरीन होती ना तो कलोरीन हाइडोजन का एक एलक्टरॉन खटाक से लूट लेती मगर नाइट्रोजन इतना बड़ा गुंडा नहीं है कि हाइडोजन का एक एलक्टरॉन ले ले तो फिर ये दूसरे तरीके से बात कहेगा अरे या कहेगा देखो भाई तुम्हें अपनी जिंदगी सेट करने के लिए एक इलेक्टरोन की जरूरी है बोलेगा हाँ बिल्कुल सही बात है हाईटोजन बोलेगा हाँ नाइटोजन कहेगा देखो मुझे भी जरूरत है तुम्हारे इलेक्टरोन की आओ एक काम करते हैं कि दोनों लोग अपने अपने इलेक्टरॉन को शियर कर लें पार्टनर्शिप कर लेते हैं तो खल मैंने बताय था पार्टनर्शिप पार्टनर्शिप कैसे होती है कैता ठीक है एक काम करते हैं आज के बाद जो मेरा है वो तेरा है और जो तेरा है वो मेरा है तो देखो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोन इधर आ गया तो मतलब अब नाइट्रोजन बोलेगा ये वाला भी मेरा है और ये वाला भी मेरा है और hydrogen कहेगा तेरा वाला भी मेरा और मेरा वाला भी मेरा तो इस तरीके से hydrogen को कित्थे की feeling आएगी 2 की और nitrogen को भी कित्थे की feeling आएगी 2 की यहाँ पर इस position पर हम nitrogen के पास कित्थे ओए देखो total बाहर एक, दो, तीन, चार यार पांच थे ना मैं भूल गया एक पांच ये देखो एक पांच ये बना लो एक दो तीन चार और ये पांच बना लो चलो ये पांच बन गए और ये च्छे हो गए चलो अच्छी बात है च्छे हो गए टोटल देखो hydrogen का में इलाके 6 हो गए बोलो बच्चो yes की no एक और आ गया एक hydrogen को और बुला लिया मना लिया इसने 7 हो गए एक और इधर से बुला लिया hydrogen को भाईया 8 हो गए आमला सेट हो गया देखो nitrogen के पास total count करो 1 1, 2 3, 4, 5, 6 7, 8 देखिए और 9, 10 तो अंदर 2 है ना बाहर तो 8 हुए ना बाहर से मतलब था ना total कितने हो गए 10 तो ऐसे ही तो चाहिए था पहले में 2 बाद बाले में 8 तो बाहर 8 हो गए कि नहीं हुए बच्चो बताओ 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 तो nitrogen की life set हो गई और nitrogen इस तरीके का bond बनाएगा एक hydrogen left में, एक hydrogen right में और एक hydrogen bottom में this is called NH3 क्या बोलते हैं इसको ammonia ammonia ये एक gas है समझ गए ना और इसका use बहुत सारी industries में होता है specially fertilizers बनाने में होता है this is called ammonia तो बच्चो ये थी आपकी basic chemistry यहां तक जो आपको compound बनाने थे आज आपका काम क्या है आज आपका काम है कि यहां पर मेरे पास जो sheet मैंने इसमें दी है और इसमें नीचे different different type के compound बने हुए देखिए आपको मैंने tag कर दिया ये क्या क्या बना हुए देखो किते प्यारे प्यारे compound बने है अपको जादा से जादा compound बनाके practice करनी है आपको यह देखो Na2O, Calcium Oxide, Al2 जितने भी compound आपको मिल रहा है सब बना के मुझे आपको भेजने है कि देखो सर मैंने इतने compound बनाए और आपको बिल्कुल confirm हो जाना चाहिए फिर इसके बाद मैं सुरू करूँगा आपका chapter मतलब अभी तक मैंने आपके किवल बेसिक्स कराए है चैप्टर तो अब आपका सुरूओगा कल से तो पहले आपको यहां तक मुझे जितने compound बना सकते हो बना के भेजना और बताना देखो सर मुझसे बनने लगा जैसे माम बोलूँगा बेटा calcium hydrogen carbonate बना हो तो बहुत ही सिम्पल सर C A क्या होती है सर प्लस टू और hydrogen carbonate आज आपने बनाई होती है सर माइनस वन बहुत ही सिम्पल है सर यह बन इदर आएगा तू इदर आएगा बन गया सर formula 가 all twice तो जब मैं अगली बार आपको पढ़ाऊंगा क्लास में तो आपको फॉर्मूला बनाने के लिए फिर मैं टाइम नहीं दूँगा फिर अब मैं मुझे निकाल लूँगा आपके फॉर्मूले का नाम और आप खटाक से मेरे को बना के दे दोगे तब तुमा जाएगा इस चैप्टर को पढ़ने का तो सबी लोग बताईए आप लोग मुझे ये काम करके दोगे आज चलिए थैंक यू बच्चों आज की क्लास ही पर समापत होती है बै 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 बच्चों अच्छे से करिए ये